ये कहानी शुरू होती है एक पापी गुड़िया के साथ, जो शायद आपकी एक्स से भी कुछ ज़्यादा ही खतरनाक होगी, जो आपके पीछे हमला करेगी और आपसे मांगेगी एक सेक्रीफाइस। तो जानते हैं स्टोरी को और आप देख रहे हैं शो टाइम एक्सप्लेनर, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करते हुए जाना, जहां पर हम देसी स्टाइल में इस मूवी को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, जहां पर एड लोरेन हर बार की तरह एक केस को सोल्व कर रहे थे और पता लगाते हैं कि कुछ बेवकूफ़ लड़कियों ने एक एनाबेल नाम की लड़की की आत्मा को एक गुड़िया में आने दिया, बट पता चलता है कि एक लड़की की नहीं बल्कि एक शैतानी आत्मा है। बट अब एनाबेल डोल को रोक दिया गया है। बट ये कहानी है उस इंसिडेंट से एक साल पहले की, जहां पर ये सब पंगे की शुरुआत हुई थी एक कपल के साथ में, जो है जॉन और मिया। जहां पर जॉन एक डॉक्टर है, मिया घर पे रह के एक हाउसवाइफ है जो प्रेग्नेंट थी। हम देख पाते हैं कि उनके नेबर से उनके बहुत अच्छे कॉन्टेक्ट हैं, जहां पर उसके नेबर के साथ वो चर्च जाते हैं और चर्च से आते टाइम वो अपने भविष्य के बारे में भी बात करते हैं, जहां पर मिया अपने नेबर से ज्यादा डिस्कस नहीं करना चाहती है क्योंकि नेबर की डॉटर दो साल से गायब थी। वो अपने फैमिली को छोड़ के किसी कल्ट को ज्वाइन करके अपने पेरेंट्स को छोड़ चुकी थी। जिस मोमेंट पे मिया अपने नेबर से उसकी बेटी की याद नहीं दिलाना चाहती है और अपने घर आने के बाद हस्बैंड के साथ टाइम एंजॉय कर रही थी, बट उसे लगता है कि उसका हस्बैंड उसको प्यार नहीं करता है, जो हर निब्बा निब्बी की स्टोरी है कि बाबू सोना नहीं हो रहा है तो निब्बी फिर से रूठ जाती है। जहां पर ऐसा हुआ था मिया के साथ में, बट जहां पर जॉन उसे मनाता है एक एंटीक डोल देते हुए, जहां पर ये डोल वही आइकॉनिक डोल है जिससे हर कोई डरता है। हम देखते हैं इस डोल को अपने घर में सजाने लगती है मिया, क्योंकि उसे डोल सजाने का बहुत ज्यादा शौक था। गाइस, हमारी मम्मियों को शौक होता है चम्मचे कलेक्ट करने का, ग्लास कलेक्शन करने का, बट यहाँ पर मिया को शौक है अजीब अजीब गुड़िया कलेक्ट करने का, और वो इस नई डोल को अपने दूसरे कलेक्शन के साथ रखकर बहुत ज्यादा खुश होती है और अपने हस्बैंड जॉन को माफ कर देती है, हर उस निब्बी की तरह जो एक छोटे से गिफ्ट से खुश हो जाती है। और अब उसी रात को हम देख पाते हैं नेबर्स के घर में किसी ने नेबर्स पे अटैक कर दिया है और यहाँ पर मिया को उसकी आवाज सुनती है और वो अपने हस्बैंड जॉन को भी जगा देती है, जहां पर जॉन को लगता है कि उसे पहले चेक करना चाहिए पुलिस को बुलाने से पहले, और यहाँ पर शायद मिया को कोई वहम हुआ हो क्योंकि वो प्रेग्नेंट है और थोड़ी चिड़चिड़े नेचर की भी हो चुकी है हर गर्लफ्रेंड की तरह। हम देखते हैं इस मोमेंट पे बाहर जाने लगता है जॉन अपने नेबर्स के घर पे, और उसके बाहर आने पे देख पाती है मिया कि उसके ब्लड पे पूरी तरह से ब्लड स्टेन लगे हुए थे और वो कहता है कि नाइन वन वन पे कॉल करके एम्बुलेंस को बुलाओ, यहाँ पर गड़बड़ हो चुकी है। जैसे ही मिया अंदर कॉल करने के लिए जाती है, हम देखते हैं मिया को कोई देखने लग रहा था, जहां पर अब उनकी नेबर की डॉटर एनाबेल उस डोल को पकड़े खड़ी हुई थी जो अपने बॉयफ्रेंड के साथ यहाँ आ चुकी है, और वो बार बार कहती है कि उसे डोल पसंद आई है। जहां पर डरते हुए मिया पीछे हटती है और बोलती है कि डोल को ले जाओ, मेरे हस्बैंड यहाँ पर आने वाले हैं और प्लीज तुम यहाँ से चली जाओ। हम देखते हैं जैसे वो उसको कह रही थी उसके पीछे से अटैक करता है एनाबेल का बॉयफ्रेंड, जो उसे स्टैब करते हुए मारने की कोशिश कर रहा था।
हम देख पाते हैं तब तक जॉन वहां पर आके एनाबेल के बॉयफ्रेंड को पकड़ के पीटने लगता है, बट वो काफी नहीं था क्योंकि एनाबेल भी बहुत ज्यादा आक्रामक थी जो बार बार मारने के लिए आ रही थी। बट यहाँ पर 911 पे कॉल एग्जैक्ट टाइम पे लगी थी, जहां पर पुलिस आने के बाद एनाबेल के बॉयफ्रेंड को मारती है और बाकी सबकी जान बचाती है, बट तब तक देर हो चुकी थी। यहाँ पर एनाबेल अपने आप को एक रूम में बंद करके अपना गला काटते हुए अपने आप को मार डालती है, जिस मोमेंट पे उसके पास वही डोल थी और जिस डोल के ऊपर उसका खून गिरने लग रहा था। हम देखते हैं शायद वो किसी सेक्रीफाइस रिचुअल में पार्टिसिपेट करती थी, जिसकी वजह से उसने अपने माँ बाप को मार दिया जो यहाँ पर नेबर थे, और उनकी वजह से जॉन और मिया पे भी अटैक किया, जहां पर अब मिया की हालत नाजुक बनी हुई थी, जिसे हॉस्पिटल ले जाने लगते हैं सारे डॉक्टर्स। और इस मोमेंट पे ये न्यूज हर न्यूज चैनल पे थी कि किस तरह एक खतरनाक कल्ट की वजह से अपने माँ बाप को मार डाला, जहां पर उसका बॉयफ्रेंड भी इन्वॉल्व था। हम देखते हैं ये सारी न्यूज हर चैनल पे थी और सब लोग थोड़े वरिड नजर आ रहे थे क्योंकि इनके टाउन में ऐसा हादसा पहले कभी नहीं हुआ है। और वहीं हम मिया को देख पाते हैं जो हॉस्पिटल में थोड़ी वरिड थी अपने बच्चों को लेके, बट हम देखते हैं यहाँ पर उसका बच्चा बिल्कुल सेफ है, जिसको देखकर मिया और जॉन थोड़े रिलीफ फील करते हैं। बट अभी भी उनके लिए प्रॉब्लम्स खत्म नहीं हुई थी क्योंकि इतने बड़े ट्रॉमा को देखने के बाद मिया को अब बेड रेस्ट लेना पड़ेगा पूरी प्रेगनेंसी के टाइम पर। और कुछ टाइम में निब्बा निब्बी अब घर भी आ जाते हैं, जहां पर निब्बी जो मिया है वो थोड़ी इनसिक्योर फील कर रही है वापस इस घर में आने के लिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत कुछ हो चुका है, शायद बच्चे पे इसका कोई इफेक्ट पड़ेगा। बट यहाँ पर जॉन उसे लेकर आ चुका था क्योंकि भाई अभी भी वो मेडिकल स्टूडेंट है और वो एक नया घर अभी इतनी जल्दी अफोर्ड नहीं कर सकता है। हम देखते हैं उस घर में आने के बाद उसने पूरी क्लीनिंग कर दी है और जिस रूम में एनाबेल ने अपने आप को मारा था उसको बंद करने लगती है, जहां पर वो डोल अभी भी साफ करके उसने ऊपर रख दी थी। हम देखते हैं डोर बंद करने के बाद उसके लिए वहां पर टीवी लगा देता है, जिससे कि वो बेड रेस्ट करते हुए अपनी लाइफ को एंजॉय कर सके। जहां पर मिया रात को सोने के टाइम पे थोड़ी नर्वस थी और उसे एक आवाज सुनाई देती है, जहां पर जॉन उठ के देख पाता है कि उसकी सीविंग मशीन अपने आप चलने लग रही थी और जैसे उसे हटाने जाता है वहां पर वो देख पा रहा था कि उसी डोल रूम का दरवाजा खुला हुआ था और जैसे बंद करने लगता है वो डोल वापस बीच में अटकने लगती है, जैसे कि किसी ने डोर में उसे फंसा दिया हो। उसे एक चेयर पे पटक के वो डोर बंद करके वापस आ जाता है और एक्सप्लेन करता है मिया को कि टेंशन की बात नहीं है। और मिया ये मानने के बाद नेक्स्ट डे अपने नॉर्मल काम करने लगती है, जैसे कि पहले कुछ ज्यादा हुआ ही नहीं था। बट उल्टी सीधी चीजें स्टार्ट होनी शुरू हो चुकी थी, जहां पर टीवी फ्लिकर कर रहा है और उसे चेयर हिलने की आवाज आ रही थी। जहां हम टॉय रूम में देख पाते हैं कि वो चेयर अपने आप हिलने लग रही थी, बट जैसे मिया वहां आती है उसे कोई भी मूवमेंट नहीं दिखती है और वो डोर बंद करके वापस चली जाती है। बट समझ चुके हैं गाइस कि कोई ना कोई शैतानी आत्मा आ चुकी है जो तुम्हारी एक्स से भी ज्यादा खतरनाक है। और अब जॉन के पास एक न्यूज थी मिया के लिए कि किस तरह उसको एक ऑफर मिला है एक स्पीच और प्रेजेंटेशन देने का, जिसके लिए उसे टाउन से बाहर जाना पड़ेगा दो तीन दिन के लिए। और यहाँ पर उसके लिए वो खाने का सामान ला चुका है जिससे कि वो अकेले भी थोड़ा टाइम बिताए। हम देखते हैं पहले तो मिया इसके लिए थोड़ी नर्वस थी बट एक्सेप्ट करती है क्योंकि यहाँ पर ये जॉन के करियर का सवाल है। हम देखते हैं उस मोमेंट पे जॉन पूरा ख्याल रखने लग रहा था मिया का, बट मिया थोड़ी रूड और इरिटेटिंग बिहेव कर रही है शायद उसकी प्रेगनेंसी की वजह से। और यहाँ पर वो डोल को देख के घबराने लगती है जो किसी ने उल्टी रख दी थी अपने आप ही। हम देखते हैं मिया को इस डोल से अब डर लगने लगा है और वो चाहती है कि इस डोल को फेंक दे जॉन घर के बाहर, क्योंकि इसको पकड़ा हुआ था एनाबेल ने। हम देखते हैं जॉन ये कहते ही डोल को बाहर फेंकने चला जाता है और डिटेक्टिव से मिलने की बात करता है जो इस पूरे एनाबेल के केस पे स्टडी करने लग रहा था और बताने लगता है वो डिटेक्टिव की किस तरह ये सब सैटेनिक कल्ट को फॉलो करते थे और इसी वजह से उनने वॉयलेंस की है। और यहाँ पर अब ये वॉयलेंस शायद नहीं होगी क्योंकि वो दोनों मारे जा चुके हैं। और हम देखते हैं इसके बारे में मिया कुछ और पता नहीं लगाना चाहती है क्योंकि उसको अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस जाना था, जहां पर उसका हस्बैंड नेक्स्ट डे अपनी ट्रिप के लिए जा रहा है और उसको अकेले घर में रहना होगा। जहां पर अब उसका हस्बैंड उसके लिए पॉपकॉर्न तैयार करने की कोशिश करता है, बट यहाँ पर मिया पहले ही सो चुकी थी। और अगले दिन सुबह तैयार होने के बाद हस्बैंड जॉन थोड़ा नर्वस नजर आ रहा था और वहां से जाने की तैयारी करता है। हम देखते हैं उसके जाने के बाद वो वापस अपने घर के कामों में बिजी हो जाती है, जहां पर बाहर वो पॉपकॉर्न का पैकेट अपने आप गर्म होके फटने लगता है और यहाँ पर मिया को हाथ पे थोड़ी चोट भी लगती है उसकी सिलाई की वजह से, जहां पर वो अपने हाथ को धोने जाती है और पता चलता है कि घर में आग लग चुकी है और धुआं की वजह से मिया बेहोश होने लगती है। बट तब तक बाहर के लोग आकर मिया की जान बचाते हैं और जॉन को वापस बुलाते हैं, जहां पर जॉन वापस आने के बाद बहुत ज्यादा वरीड था मिया के लिए कि वो जिंदा तो है ना। जहां पर मिया एक्साइटिंगली बताती है कि उनको बेबी गर्ल हुई है, जिसको देखकर जॉन बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड था और खुश भी, क्योंकि गाइज ये हरियाणा नहीं है तो यहाँ पर लड़कियों को देख के बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे। बट तभी मिया एक्सप्लेन करती है शायद वो घर कर्स्ड है, इस वजह से उसमें आग लगी, उसे नहीं पता ये सब कैसे हुआ और वो उस घर में अपने बच्चे को लेके वापस नहीं जाएगी। जहां पर पहली बार जॉन उसकी बात सुनने के लिए रेडी है क्योंकि वो अपने बच्चे की फुल सेफ्टी चाहता था। हम देखते हैं नए अपार्टमेंट में शिफ्ट होते हैं, जहां पर जॉन पूरे घर को परफेक्टली रेडी करता है जिससे कि मिया और उसकी बेटी लिया आकर रहना शुरू कर सके। और यहाँ धीरे धीरे उनकी लाइफ नॉर्मल हो रही थी, जैसे कि बाहर घूमना, चर्च में जाना, फादर से मिलना, जहां पर फादर उनकी एक फोटो भी क्लिक करते हैं और वो कीगन फैमिली के बारे में भी पूछने का ट्राई करते हैं। बट यहाँ पर मिया उनके बारे में बात नहीं करना चाहती है क्योंकि उनकी बेटी एनाबेल ने उन सबकी जान लेने की कोशिश की थी।
जहां पर वो अपने हस्बैंड के साथ वापस घर पे जाती है। हम देखते हैं उस मोमेंट पे एक एवलिन नाम की लेडी उन्हें दूर से ऑब्जर्व करने लग रही थी, जहां पर मिया ने नोटिस नहीं किया है और घर जाने के बाद अनबॉक्सिंग शुरू थी, जहां पर उसे वही डॉल मिलती है जिसको उसने फेंकने के लिए कहा था, बट अब वो उसके पास रह चुकी है तो वो उसको क्लीन करके वापस रखने वाली थी, क्योंकि ये उसको गिफ्ट किया था उसके हस्बैंड जॉन ने, तो इस गिफ्ट को ऐसे फेंकेगी नहीं अब। जिसको देखकर जॉन थोड़ा कंफ्यूज था, क्योंकि लास्ट टाइम इसको देखकर वो क्रीप आउट हो रही थी और अब वो इस गिफ्ट को एक्सेप्ट कर रही है। हम देखते हैं उस मोमेंट पे फैमिली फिर से खुश होने लगी थी, बट गाइस ये हॉरर मूवी है, यहाँ पर कुछ भी अच्छा चलने लगे मतलब गड़बड़ होने वाली है, और वैसा होता भी है। जहां पर हम देखते हैं मिया जैसे ही सोने लगती है, यहाँ पर एक अजीब सी परछाई जो एनाबेल की थी वो यहाँ वहां घूमने लगती है और बच्चे को घूर रही थी। हम देखते हैं उस मोमेंट पे मिया की आंख खुलती है और वो बच्चे को एक वॉक के लिए ले जाने लग रही थी, जहां पर उसे दो छोटे बच्चे नजर आते हैं जो मिया से डर के उससे बात नहीं कर रहे थे क्योंकि वो अनजान थी और इस बिल्डिंग में नहीं आई है। हम देखते हैं उस मोमेंट पे मिया थोड़ी दोस्ती करना चाह रही थी उनसे, बट बच्चे बिल्कुल भी सेफ फील नहीं कर रहे हैं। जहां पर अब मिया अपनी बेटी लिया को लेकर सीधा वॉकिंग के लिए जाने लगती है, जहां पर उसे एवलिन मिलती है और एक्साइटिंगली दोनों को मिलने के बाद एक बुक गिफ्ट करती है जो उसकी बेटी की फेवरेट थी। हम देखते हैं मिया उस बुक को लेके वापस घर की तरफ आने लगती है, बट बुक स्टोर में एक डेविल की बुक थी जिससे मिया पे कुछ इफेक्ट पड़ने लगा था, बट मिया उससे पहले घर आ चुकी थी अपने आप को बचाते हुए। जहां उसे सीढ़ियों में कुछ ड्राइंग्स नजर आई जिसमें वो अपने बच्चे के साथ थी। हम देखते हैं इसको देख के खुश होने लगती है कि शायद उन बच्चों ने ड्रॉ किया होगा जो इन सीढ़ियों पे बैठे थे, बट एक दो पेंटिंग्स ऊपर से और गिरती है जहां पर नजर आ रहा था कि एक ट्रक उनकी तरफ आ रहा है और बच्चे को कुचल के जा रहा था, जिसको देख के वो बहुत ज्यादा गुस्सा थी और अपने हस्बैंड जॉन से भी बात करती है कि पता लगाए कि बच्चे कौन है और उनके पेरेंट्स से कंप्लेन करे। बट जॉन को लगता है शायद बच्चे हैं, उनकी इमेजिनेशन है, उनको इसमें नहीं बीच में पड़ना चाहिए। बट गाइस अगर किसी बच्चे की इमेजिनेशन इतनी खतरनाक है तो उसको तो भाई अलग ही रखना चाहिए जो बच्चों को ऊपर ट्रक चढ़ाने लग रहे हैं। बट गाइस यहाँ पर जॉन कोई भी एक्शन नहीं लेता है और मिया घर में अपने आप को कुछ टाइम बाद अकेला पाती है, जहां पर उसे नजर आता है एक साया जिसने उसे पहले तो डराया बट फिर बाद में एक बच्चे के रूप में उसके पास आया, जो पास आते ही एनाबेल बन गया और उसको डराकर उसको अपना खौफ दिखाया। जहां पर ये सारी तुकबंदी सुन के तो मिया भी कंफ्यूज हो जाती, जहां पर मिया ये सारी डिटेल में बातें बताने लगती है जॉन को, जो खुद घबराया हुआ था कि शायद उसकी बीवी को डिप्रेशन तो नहीं हो गया है, क्योंकि छोटे बच्चे को संभालना इतना आसान भी नहीं होता है और उनके साथ जो जो चीजें हुई हैं वो कुछ खतरनाक ही थी, शायद उन्हें कोई हेल्प लेनी चाहिए। जहां पर मिया को लगता है कि शायद ये उसे पागल खाने ना छोड़ दे, बट जॉन का कहना था कि हम चर्च चलते हैं, फादर शायद कोई हेल्प कर सके।
जहां पर फादर के पास जाने के बाद फादर उन दोनों को एडवाइस करता है कि वो एक दूसरे के साथ ज्यादा टाइम बिताएं। उनने बहुत कुछ देख लिया इन कुछ दिनों में, बहुत सारा बुरा और थोड़ा बहुत अच्छा भी, जैसे कि उनकी एक बेटी हुई है जिससे वो अपनी लाइफ को फिर से इंजॉय कर पाएंगे। हम देखते हैं इस मोमेंट पे फादर उनको मोटिवेट कर रहे थे, बट कहीं ना कहीं फादर को भी लगता है कि कोई ना कोई इविल चीज तो है जो इन्हें तंग कर रही है। जहां अब आते समय वो एवलिन से भी मिलते हैं, जहां पर पहली बार जॉन एवलिन से मिल पा रहा था, जो शायद इस बिल्डिंग के पास ही रहती है और खुद का बुक स्टोर ऑन करती थी। हम देखते हैं यहाँ पर उनसे मिलने के बाद जैसे वो घर जाते हैं, हम देखते हैं मिया अपने नॉर्मल काम में लग जाती है और जॉन सीधा अपने हॉस्पिटल की तरफ मूव ऑन करता है। हम देखते हैं यहाँ पर मिया अपना सारा एक्स्ट्रा सामान बेसमेंट में रखने जाती है, जहां पर उसको लगता है कि शायद उसके आसपास कोई है, और यहाँ पर एक डिमोनिक बीस्ट मिया के ऊपर हावी होने की कोशिश करता है, उसको पंजा भी मारता है और हम देख पाते हैं पहली बार इस बीस्ट का असली चेहरा जो बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। जहां से मिया भागने की कोशिश करती है लिफ्ट में, बट लिफ्ट ऊपर जा ही नहीं रही है। और ये देख के गाइस मुझे पर्सनली लिफ्ट बिल्कुल पसंद नहीं आ रही है, क्लस्ट्रोफोबिक और ऊपर से ऊपर भी ना जाए जब डीमन सामने आ जाए। हम देखते हैं मिया को एग्जिट डोर नजर आता है जिससे वो भागने का ट्राई करती है, बट बार बार उसको डीमन नजर आता था सीढ़ियों पे जो उस पर अटैक करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा है। हम देखते हैं मिया अपनी जान बचा के अपने फ्लैट तक तो पहुंच चुकी है, बट उसके हाथ पे अभी भी वो निशान है जिसके लिए वो बैंडेज लगा चुकी थी। हम देखते हैं जैसे ही सुबह वो बैंडेज उतारती है वहां पर कोई भी निशान नहीं था, जैसे कि ये सिर्फ उसका बुरा सपना हो। बट मिया को पता था कि सपने इतने खतरनाक नहीं होते और ये शायद कुछ और ही बला है जिसके लिए वो हेल्प लेगी एक डिटेक्टिव से। जहां ये डिटेक्टिव थोड़ा कंफ्यूज्ड भी है कि उसको वापस क्यों बुलाया। मिया तो कुछ जानना नहीं चाहती थी, बट यहाँ पर मिया घबराई हुई थी और अकेले में उससे मिलके जानना चाहती है उस सिंबल का मतलब जो उसके इन्वेस्टिगेशन पेपर्स में था और ये कल्ट करना क्या चाहता था। जहां पर डिटेक्टिव का कहना है कि वो शायद किसी पुराने रिचुअल को फॉलो करते हुए किसी को सम्मन कर रहे थे, वो अजीब और गरीब लोग हैं, उनको कोई भरोसा नहीं है और प्लीज वो इन सब में इन्वॉल्व ना हो तो ज्यादा बेटर है। जहां पर मिया उसमें से एक फोटो लेकर उसे वहां से जाने देती है और खुद जाकर इन्वेस्टिगेट करने लगती है उस सिंबल के बारे में, जहां पर उसे एवलिन मिलती है जो उसे हेल्प करना चाहती थी, बट यहाँ पर मिया को लगता है कि शायद उसे ये सब शेयर नहीं करना चाहिए, बट धीरे धीरे एवलिन उस पर ट्रस्ट बनाती है जिससे कि वो उसकी हेल्प ले सके। जहां पर मिया शेयर करती है घोस्ट के बारे में और मिया के सारे बातें सुनने के बाद एवलिन एक्सप्लेन करती है कि ये कोई घोस्ट नहीं है, घोस्ट एक प्लेस से कनेक्ट रहता है, वो उसी प्लेस पे घूमता रहेगा। ये शायद एक डीमन है जो तुम्हारा पीछा करने लग रहा है, जो शायद उस कल्ट ने तुम्हारे पीछे लगाया है। जिस मोमेंट पे वो उस डीमन को हटाने के लिए कोई तरीका ढूंढते हैं, क्योंकि एक डीमन एक सोल चाहता है, क्योंकि खुद की उसकी एक सोल नहीं होती है। जहां ये सब सुनकर मिया डर चुकी थी, बट उसको कॉन्फिडेंट और बोल्ड होने के लिए कहती है एवलिन कि उसे सामना करना पड़ेगा इन सब चीजों को अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करने के लिए। एक टाइम पे उसकी बेटी की भी मौत हो चुकी थी जब वो मिया की एज की थी, और वो भी अपने आप को ख़त्म करना चाहती थी, बट उसकी बेटी ने उसे आवाज़ दी कि अभी उसका टाइम नहीं आया है, उसका कोई और मकसद है लाइफ में जहाँ पर वो दूसरों की हेल्प करना चाहती है और मिया को भी करनी पड़ेगी अपनी फैमिली की हेल्प। जहाँ पर मिया अब घर जाने लगती है उन बुक्स को लेकर जहाँ पर एवलिन उसे गाइड कर रही थी इस डीमन को ख़त्म करने के लिए। बट गाइज मिया के ऊपर वही अटैक होता है ट्रक वाला, जैसा विजन्स में बताया गया था, जहां पर मिया अपने बच्चे को बचा तो लेती है बट अब घबरा चुकी थी क्योंकि डीमन कहीं ना कहीं अब उसके बच्चे की तरफ बढ़ने लग रहा था। और जिसको रोकने के लिए मिया के पास सिर्फ वो बुक्स थी जिनको पढ़ के पता लगाती है कि डीमन कैसे वो बच्चे को पोजेस कर सकते हैं वो सब चीज़ें। बट तभी उससे आवाज़ें आने लगती है और ये डीमन उसे रूम में लॉक कर देता है और यहाँ पर उसके बच्चे पे किताबें गिराने लग रहा था जिससे कि उसकी मौत हो सके। बट हम देखते हैं मिया अपने पूरी कोशिश करती है और यहाँ पर डोल को दूर पटक कर सीधा अपने बच्चे की जान बचाती है। बट यहाँ पर हम देखते हैं डोल हवा में उड़ती है और उसके पीछे हम उस डीमन को देख पाते हैं। हम देखते हैं इसको देख के चिल्लाने लगती है मिया, बट यहाँ पर जॉन आकर उसे शांत कराने की कोशिश करता है और वो जॉन को पूरा किस्सा समझाती है और बताती है कि डीमन रियल में है जो उनके बच्चे के पीछे आ चुका है। हम देखते हैं जॉन को इन बातों पे कम यकीन था, बट उस मोमेंट तक वो फादर को कॉल करके बुलाता है जिससे कि वो कुछ हेल्प कर सके। जहां पर फादर का कहना था कि ऐसे डीमन पोजेस कर जाते हैं ऑब्जेक्ट्स को और at the end of the day उन्हें सिर्फ सोल चाहिए होती है। और यहाँ पर वो बच्चे की सोल शायद ना चाहें, बट वो चाहते हैं कि उनके लिए कोई सोल को सेक्रीफाइस कर दे। हम देखते कोई भी अपनी सोल सेक्रीफाइस नहीं करना चाहेगा, बट ये डीमन उन्हें मैनिपुलेट करेंगे ये करने के लिए। जहां पर उस डीमन को रोकने के लिए उनको एक स्पेशल टीम को बुलाना पड़ेगा जो कुछ टाइम में यहाँ पर आ जाएगी। बट उस मोमेंट तक मिया नहीं चाहती है कि ये डोल घर में रहे, जहां पर फादर मिया और उसके बच्चे की सेफ्टी के लिए इस डोल को अपने पास सीधा चर्च में ले जाने का ट्राई करते हैं, क्योंकि किसी होली प्लेस पे रहने से डीमन की ताकत कमजोर पड़ जाती है, जिसको देख के सब लोग थोड़े रिलैक्स फील करते हैं। और फादर सीधा लेके जाने लग रहे थे उस डोल को चर्च की तरफ, जहां पर रास्ते में फादर के रेडियो में कुछ गड़बड़ नजर आती है, बट फादर इनको इग्नोर करते हुए सीधा चर्च पहुंचता है। बट अंदर एंट्री लेने से पहले उसे एनाबेल की घोस्ट नजर आती है जो बहुत ही ज्यादा भयानक थी, बट उसको इग्नोर करके जैसे अंदर जाने लगता है वो डीमन दूर पटक के मारता है फादर को, और यहाँ पर एनाबेल उस डोल को उठा के वहां से निकल जाती है। जिस मोमेंट पे फादर पे डीमन ने अटैक कर दिया है और उस डोल को चर्च में ले जाने से रोक दिया है। और अब हम देखते हैं जॉन को जो सीधा अपनी नेक्स्ट शिफ्ट के लिए जाता है सीधा हॉस्पिटल में और मिलता है नन से, और देख पाता है कि फादर वहां पर एडमिट थे, जिनके पास वो वेट करके पता लगाना चाहता है कि उनकी हालत किसने की। थोड़ी देर बाद उन्हें होश आने लगता है और वो बताते हैं कि किस तरह उनने एक ईविल प्रेजेंस को अपने पास महसूस किया उस डोल की वजह से। वो डोल बहुत ही ज़्यादा कर्स्ड है और वो मियाँ की सोल चाहती है ना कि बच्चे की, क्योंकि बच्चा अपनी सोल कभी भी ऑफर नहीं कर सकता है। यहाँ पर मियाँ की जान खतरे में है और तुम्हें बचाना होगा जॉन उसे। जहां पर अब जॉन भागने की कोशिश करता है, कॉल मिलाता है मियाँ को घर पे, जहां पर वो अभी एवलिन के साथ मार्केट से आई थी और यहाँ पर एवलिन ने लिया के लिए बहुत छोटे छोटे बच्चों के कपड़े खरीदे थे, क्योंकि यहाँ पर एवलिन के खुद के तो कभी ग्रैंड किड्स होने नहीं वाले हैं, तो वो लिया के लिए सब करने लग रही थी। जहां पर अब पता लगाना चाहती है मिया कि लिया की बेटी कैसे मरी। हम देखते हैं पहले तो थोड़ी हिचकिचाती है बट एक्सप्लेन करती है कि किस तरह एक कार एक्सीडेंट में उसकी बेटी की मौत हो गई, वो और वो उसे गुड बाय तक नहीं कह पाई क्योंकि उस लास्ट मोमेंट पे वो बेहोश थी। हम देखते हैं उन सबको रिग्रेट करते हुए वो बहुत ज़्यादा इमोशनल होने लगती है और उसके हाथ पे कट भी था, शायद इसने अपने आप को ख़त्म करने की कोशिश की बट कहीं ना कहीं उसकी बेटी की आत्मा ने उसे रोक लिया था। हम देखते हैं उस मोमेंट पे वो बहुत ज़्यादा इमोशनल होने लगती है। वहाँ पर बार बार जॉन का कॉल आ रहा था बट उन्हें कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, जैसे कि सारे नेटवर्क जाम हो गए हों इस घर के। हम देखते हैं उसी मोमेंट पे जॉन घर के लिए निकलता है और घर के अंदर एक इविल प्रेजेंस महसूस होने लगती है दोनों को, जिस मोमेंट पे गेट पे नॉक होता है, जहां पर फादर के रूप में वो डीमन आकर डराने की कोशिश करता है मिया को और उसकी आंखें बिल्कुल रेड थी। हम देखते हैं ये सब देख के मिया और एवलिन दोनों डर चुके थे और वो घर को छोड़ के बाहर भागने की तैयारी में थे, बट तभी मिया अपनी बेटी लिया को ढूंढने के लिए जाती है जहां पर उसको नहीं मिलती है। बट इस मोमेंट पे एवलिन का कहना था कि मिया का यहाँ से जाना ही ज्यादा बेटर होगा और वो उसे वहां से खींच के ले जाने की कोशिश भी करती है, बट डीमन वहां पर आकर सीधा एवलिन को घर से बाहर फेंकता है, गेट को लॉक करता है और यहाँ पर मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है मिया को उसकी सोल देने के लिए, जहां पर वो कहीं ना कहीं ट्रिगर कर रहा था कि वो बच्चे की सोल ले लेगा, वरना उसके पास ऑप्शन है अपनी सोल देने के लिए, जहां पर मिया अपने बच्चे को ना खोते हुए खुद को सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हो रही थी, जो डीमन का रियल प्लान था। बट गाइज अभी भी एक उम्मीद बाकी थी, जो था जॉन, जो गेट तोड़ते हुए एवलिन के साथ अंदर आने लगता है और मिया को रोकने की कोशिश करता है, जहां पर मिया का प्लान था कि वो अपने बच्चे के लिए अपनी सोल देने के लिए रेडी है, बट हम देखते हैं उसको मरने से रोकता है जॉन और उसको उतार देता है। जिस मोमेंट पे मिया अपने बच्ची को बचाना चाहती थी, उसके लिए उसे डीमन को एक सोल देनी पड़ेगी। जिस मोमेंट पे एवलिन समझ चुकी थी कि ये वही मोमेंट है जिसके बारे में उसकी बेटी बात कर रही थी, उसको अपने आप को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा लिया को बचाने के लिए, जहां पर वो अपने आप को डीमन के लिए सेक्रीफाइस करती है और नीचे जाके मर जाती है, जिसको देखकर जॉन और मिया दोनों बहुत ज़्यादा शौक थे और तभी उनके सामने उनकी बच्ची वापस आ चुकी थी। मतलब डीमन ने उनकी बच्ची वापस कर दी है और उसको सोल मिल चुकी है। जहां पर नीचे देखने पता चलता है कि डोल गायब है, मतलब ये डीमन अब किसी और को अपना शिकार बनाएगा और यहाँ पर ये फैमिली अब बच चुकी थी उस डीमन से। यहाँ पर डीमन डोल को वापस ढूंढने की कोशिश भी की गई बट वो मिली नहीं, जिसको सोचते हुए फादर वॉर्न करते हैं कि जिसको भी वो डोल मिलेगी प्लीज़ भगवान उसको हेल्प कर देना, वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक डोल है। इस मोमेंट पे मिया अपनी फैमिली के साथ वापस बहुत ज़्यादा खुश होने लगी थी और एंडिंग सीन में हम देख पाते हैं एक मदर अपनी बेटे के लिए उसी डोल को सेलेक्ट करती है जिसमें एनाबेल की खतरनाक आत्मा है, क्योंकि उसको लगता है कि वो एक नर्स है तो शायद वो दूसरों की हेल्प करती है तो उसको ये डोल अच्छी लगेगी। हम देखते हैं ये डोल अपने आप को फिर से ह्यूमन सोसाइटी में वापस ला चुकी है, जिससे कि ये और सोल कलेक्ट कर सके। इसके लिए हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट कॉन्ज्यूरिंग का। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और देखते रहो शो टाइम एक्सप्लेनर। तब तक के लिए take care, bye bye, sayonara and tata.